आप देख सकते हैं पूरा आगे पीछे पानी पड़ता है तो ऐसे टाइप में उखड़ जाता है। ऐसे छाप दूंगी, पूरा इस तरह से निकल जा रहा है पूरा दीवार। हेलो दोस्तों, स्वागत है आज का वीडियो में। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं अपने किचन का साफ़ सफाई करूँगी। बहुत धूल बैठ गया है तो स्कूल तरफ भी चले जाती हूँ तो मेरे को टाइम नहीं मिलता। तो आज शनिवार है तो आज मैं नहीं गई हूँ। मेरी बुलबुल का भी हॉस्पिटल लेके जाना है मेरे को, तो पहले मैं आगे मेरा किचन का लिपाई पोताई कर लेती हूँ, इसके बाद उसको लेके जाऊँगी। तो वीडियो पे बने रहिएगा। तो अब मैं जा रही हूँ लिपने का मट्टी लेने। दोस्तों आप देख सकते हैं ये सफ़ेद वाला मट्टी है, इसको हम लोग अपने देहाती भाषा में छुही मट्टी बोलते हैं। तो इसी में मैं लिपाई करूँगी। इसको मैं फुला के रख दी थी आगे से। तो अब मैं लेके चलती हूँ किचन के तरफ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये मेरा किचन है। पूरा तेल वेल छिटक छिटक जाता है पूरा दीवार में, तो ख़राब हो जाता है, पूरा कालापन हो जाता है और धूल भी बैठ गया है। इधर कोड़ा सब भी गया है, पशु सब टांगती हूँ तो तो इसको मैं आगे झाड़ू झाड़ लेती हूँ। हम लोग के गांव का मट्टी है, आप देख सकते हैं पूरा आगे पीछे पानी पड़ता है तो ऐसे टाइप में उखड़ जाता है, ऐसे पोपरी हो जाता है पूरा दीवार। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये छापने का मट्टी है और ये भूसा है, इसमें मैं मिला के छापूंगी। आप मेरा किचन का दीवार को देख सकते हैं पूरा उखड़ गया है। इसी को मैं ऐसे हटा लूँगी, फिर अच्छा से छाप दूंगी। पूरा इस तरह से निकल जा रहा है पूरा दीवार, पता नहीं दिया मट्टी खा गया कि कैसे। तो आगे मैं इसको छाप दूंगी, फिर लिपाई करूंगी।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं पहले कैसे दिख रहा था, पूरा उखड़ गया था। मैं अब मट्टी इसमें भर दी हूँ तो थोड़ा अच्छा दिख रहा है प्लेन। तो दोस्तों मैं लिपना स्टार्ट करती हूँ दीवार को, वहाँ पर उसको छोड़ दूंगी, अभी लिप दूंगी तो लाल हो जाएगा और गीला भी है वो बहुत, उसको मैं पीछे बनाऊंगी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैं अपने किचन का दीवार को लिप चुकी हूँ और वहाँ पे लाल था तो थोड़ा लाल ही दिख रहा है क्योंकि कच्चा मट्टी है अभी वहाँ का, ज़्यादा सफ़ेद तो दिखेगा नहीं, लेकिन फिर भी बन गया लिपने के लिए। तो अब मैं जा रही हूँ नीचे को लिपूंगी काला मट्टी से, तो मैं मट्टी लेके आ रही हूँ लेके।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैं पूरा दीवार और ज़मीन को भी काला मिट्टी से लीप चुकी हूँ। तो तो, तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैं पूरा तो लीप लीपा लीपा हुआ भी सुखिए गया है। और ये कील है, इसमें मैं कागज़ लपेट ली हूँ और ये प्लास्टिक है क्योंकि दीवार भी गंदा हो जाता है तेल मसाला पड़ के, तो मैं इसको ठोक देती हूँ, थोड़ा अच्छा भी दिखेगा और दीवार भी गंदा नहीं होगा। तो दोस्तों इसी तरीके से मैं पूरा कर लेती हूँ। तो दोस्तों मैं अपने किचन का काम कर चुकी हूँ और बहुत धूप है, बहुत गर्मी भी लग रहा है, मैं थक भी गई हूँ। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करिएगा। बाय।